हे गाइस, कैसे हो सारे? यकीन करता हूँ कि अच्छे होंगे। सो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आप सबको कुछ इस टाइप के पिक्चर को कुछ इस टाइप में एडिट करना सिखाऊंगा। एंड गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल डिटेल्स में एंड बहुत ही मैं आपको इजी तरीका बताऊंगा जिसकी सहायता से आप अपने पिक्चर के बैकग्राउंड को बहुत ही परफेक्टली तरीके से ब्लर कर सकते हैं। एंड गाइज, आज का इस वीडियो देखने के बाद आप सब एकदम सेम मेरे जैसा बैकग्राउंड को ब्लर कर सकते हैं एंड आप मेरे जैसा एडिटिंग कर सकते हैं। सो आप सब वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा। एंड गाइज, उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके एंड बेल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिएगा। तो सबसे पहले गाइज, जो भी आपका नॉर्मल पिक्चर है उसे आपको लाइटरूम में शेयर करनी है, थोड़ा सा colour adjustment and light adjustment करने के लिए। सो जस्ट गाइज, मैं यहाँ से अपने पिक्चर को लाइटरूम में ओपन कर लूँगा। एंड गाइज, अभी हमारा पिक्चर यहाँ से लाइटरूम में ओपन हो चुका है। सो सबसे पहले इसका आपको लाइट एडजस्टमेंट करनी है। सो सबसे पहले आपको नीचे में लाइट का बटन दिखेगा, जस्ट आपको लाइट वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड यहाँ से गाइज कॉन्ट्रास्ट को आपको टेन परसेंट ऐड कर लेनी है। एंड गाइज, यहाँ से हाईलाइट्स को आपको पिक्चर के हिसाब से इंक्रीज या डिक्रीज करनी है। सो मैं हाईलाइट्स को लगभग ट्वेंटी के आसपास डिक्रीज कर लूँगा। एंड उसके बाद गाइज, मैं शैडो को लगभग फोर्टी के आसपास इंक्रीज़ करूँगा। इसे भी आप सब अपने पिक्चर के हिसाब से, यानी कि जितना आपके पिक्चर में ज़्यादा शैडो होंगे उसके हिसाब से आप सब इसे इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर लीजिएगा। एंड इतना करने के बाद गाइज आपको ब्लैक को टेन परसेंट डाउन करनी है एंड आपको यहाँ से मिक्स टूल में चले जाना है। सो सबसे पहले गाइज आपको जो भी बैकग्राउंड का आपको कलर रखनी है, आप सब यहाँ से बैकग्राउंड का कलर करेक्शन कर लीजिएगा अपने हिसाब से। सो सबसे पहले गाइज मैं यहाँ से ग्रीन का जो है सैचुरेशन को माइनस हंड्रेड कर दूंगा एंड येलो का भी सैचुरेशन को मैं माइनस हंड्रेड कर दूंगा। एंड जो हमारा कपड़ों पे ब्लू कलर आ रहा है इसका भी मैं सैचुरेशन ब्लू का लगभग मैं फिफ्टी के आसपास डाउन कर लूँगा। एंड फेस का कलर जो है सेकंड में ऑरेंज कलर, इसका मैं लुमिनेंस को लगभग लगभग मैं टेन के राउंड लुमिनेंस को इंक्रीज़ कर लूँगा। एंड इतना कर लेने के बाद गाइज अभी देख सकते हो मेरा बैकग्राउंड का कलर कुछ इस टाइप का है एंड मैं ऊपर से डन कर लूँगा। एंड डन करने के बाद गाइज यहाँ से टेम्परेचर का जो ऑप्शन है इसे मैं लगभग लगभग फाइव के राउंड में टेम्परेचर को इंक्रीज़ कर लूँगा। एंड इतना करने के बाद गाइज मैं इफेक्ट वाले बटन पे आऊँगा एंड टेक्सचर को मैं टेन परसेंट ऐड करूँगा एंड क्लैरिटी को भी मैं टेन के आसपास ऐड कर लूँगा। एंड डिटेल्स वाले बटन पे आके एंड शार्पिंग को मैं यहाँ से थर्टी परसेंट इंक्रीज़ करूँगा एंड डिटेल्स को पूरा एंड नॉइज़ डिटेक्शन को यहाँ से लगभग फोर्टी परसेंट एंड डिटेल्स को पूरा एंड कलर नॉइज़ डिटेक्शन को forty percent and details and smoothness को मैं पूरा इंक्रीज़ कर लूँगा। सो गाइज़ अभी देख सकते हैं जो भी हमारा यहाँ से लाइटरूम में स्टेप था वो यहाँ से सभी कंप्लीट हो चुका है। एंड अभी आप सब देख सकते हैं बिफोर एंड आफ्टर। एंड इतना कर लेने के बाद गाइज़ आपको यहाँ से अपने पिक्चर को गैलरी में सेव कर लेनी है। सो गाइज़ अभी हमारा पिक्चर यहाँ से गैलरी में सेव हो रहा है।
एंड गाइज सेव होने के बाद गाइज ये वाले पिक्चर को आपको जो है जस्ट यहाँ से स्नैपसीड एप्लीकेशन में शेयर कर लेनी है। सो मैं यहाँ से अपने पिक्चर को डायरेक्ट स्नैपसीड में शेयर कर लिया हूँ। उसके बाद गाइज जस्ट आपको यहाँ से टूल्स वाले बटन पे आपको क्लिक करनी है एंड यहाँ से गाइज आपको बहुत सारा ऑप्शंस दिखेगा। सो जस्ट आपको यहाँ से हीलिंग टूल पे आपको क्लिक करनी है एंड हीलिंग टूल पे आपको क्लिक करने के बाद गाइज जस्ट आपका जो भी पिक्चर है उसे आपको यहाँ से ये, ये वाले फ़ोटो से आपको गायब कर लेनी है। तो जैसे ही आप सब यहाँ से पिक्चर पे कुछ इस टाइप का जो है ड्रॉ कीजिएगा, यहाँ से आपका जो जो भी पिक्चर है वो यहाँ से गायब हो जाएगा हीलिंग टूल की मदद से। सो मैं कुछ इस टाइप से गायब कर लूँगा एंड गायब करने के बाद गाइस जस्ट मैं नीचे से डन कर लूँगा। एंड इतना कर लेने के बाद गाइस आपको यहाँ से बैकग्राउंड को ब्लर करनी है। सो ब्लर करने के के लिए गाइस आपको टूल्स वाले बटन पे क्लिक करनी है एंड यहाँ पे गाइस आपको लेंस ब्लर वाले बटन पे क्लिक करनी है। सो इसे आपको कुछ इस टाइप से विंटेज स्ट्रेंथ को आपको जीरो रखनी है एंड ट्रांसलेशन को आपको जीरो रखनी है एंड इसे दोनों उंगली से एकदम पतला करके नीचे में आपको इसे कोने में आपको ला के नीचे में डाल देनी है एंड ऊपर नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो आपको ब्लर स्ट्रेंथ दिखेगा। सो जस्ट गाइस ब्लर का ऑप्सिटी लगभग आप सब अपने हिसाब से रख सकते हैं जितना रखना चाहते हैं। मैं इसे लगभग साठ के आसपास रखूँगा एंड मैं नीचे से डन कर लूँगा। सो गाइस अभी आप सब देख सकते हो हमारा पिक्चर यहाँ से कुछ इस टाइप का जो भी बैकग्राउंड था वो यहाँ से पूरा परफेक्ट तरीके से ब्लर हो चुका है। उसके बाद गाइस जस्ट आपको शेयर वाले बटन पे क्लिक करनी है एंड शेयर वाले बटन पे क्लिक करने के बाद गाइस इसे आपको पिक्सार्ट एप्लीकेशन में ओपन कर लेनी है। सो आप सब वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा एंड ध्यान से ज़रूर से देखिएगा, नहीं तो आप कोई भी स्टेप मिस करते हैं तो आप मेरे जैसा Photo Editing नहीं कर सकते हैं। सो आपको ये वाला पिक्सार्ट में ओपन करने के बाद गाइस जस्ट आपको यहाँ से नीचे में ऐड फोटो वाले बटन पे आपको क्लिक करनी है। एंड गाइस जो भी आप यहाँ से जो भी आप सेव किए थे लाइटरूम से वो वाले पिक्चर को यहाँ से आपको ऐड कर लेनी है। सो चलिए मैं ऐड कर लेता हूँ। एंड जस्ट गाइज मैं यहाँ से अपने पिक्चर को जस्ट ऐड फोटो पे क्लिक करके मैं यहाँ से ऐड कर लूँगा। एंड उसके बाद गाइज ये वाले पिक्चर को आपको पूरे बैकग्राउंड के हिसाब से, जितना बड़ा आपको बैकग्राउंड है उसके हिसाब से आपको पूरा तरीके से कुछ इस टाइप से फिट कर लेनी है। एंड फिट कर लेने के बाद गाइज ऊपर में आपको इरेजर का बटन दिखेगा। जस्ट आपको इरेजर वाले बटन पे क्लिक करनी है एंड यहाँ से इरेजर का हार्डनेस एंड ऑप्सिटी जो भी है यहाँ से साइज़ है अपने हिसाब से आप सब एडजस्ट कर लीजिएगा। एंड जो भी आपका यहाँ से पिक्चर का बैकग्राउंड है उस पर आपको कुछ इस टाइप से ये वाले ब्रश को आपको अप्लाई करनी है। सो आप सब देख सकते हो कितना अच्छे तरीके से हमारा यहाँ से पीछे का जो है जो भी बैकग्राउंड है वो यहाँ से ब्लर हो रहा है, यानी कि जो भी मैं ऊपर पिक्चर को ऐड किया हूँ उसको इरेज कीजिएगा तो जो भी आप बैकग्राउंड ब्लर किए थे वो यहाँ से आ जाएगा। सो आपको थोड़ा टाइम देके एंड अच्छे तरीके से एकदम परफेक्ट तरीके से आपको यहाँ से कुछ इस टाइप से पिक्चर को इरेज करनी है। एंड थोड़ा आप सब ध्यान दे के कीजिएगा, मैं तो बस आपको बताने के लिए कर रहा हूँ।
एंड चलिए गाइज मैं यहाँ से कुछ इस टाइप से करता हूँ। एंड जो भी आपका यहाँ से बैकग्राउंड ब्लर होगा वो एकदम पूरा परफेक्ट तरीके से एंड प्रोफेशनल लगेगा जो है देखने में। तो चलिए गाइज मैं यहाँ से थोड़ा वीडियो को फास्ट कर देता हूँ एंड जल्दी जल्दी से मैं यहाँ से सभी बैकग्राउंड को मैं यहाँ से इरेज कर लूँगा। एंड गाइज अभी आप सब देख सकते हो मैंने यहाँ से बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ से सभी बैकग्राउंड को यहाँ से रिमूव कर दिया है। एंड जो भी हमारा बैकग्राउंड जो है ब्लर था वो यहाँ से ब्लर दिख रहा है। एंड थोड़ा बहुत गाइज आपको नीचे में इरेज नहीं करनी है, इसको थोड़ा बहुत आपको रहने देनी है। एंड इतना कर लेने के बाद गाइज उसके बाद आपको इरेजर के साइज़ को आपको यहाँ से थोड़ा बड़ा रखना है एंड हार्डनेस को थोड़ा सा आपको कम रखनी है, यानी कि हार्डनेस को आपको लगभग थर्टी फोर्टी के आसपास रखनी है। एंड साइज़ अपने हिसाब से रख सकते हैं। एंड जो भी गाइज़ यहाँ से जो है देख सकते हो, यहाँ से जो भी यहाँ से फेक लग रहा है उसे गाइज़ थोड़ा सा हल्का सा आपको कम ऑपसिटी करके एंड इसको गाइज़ इरेज करनी है, जैसे कि यहाँ से पूरा रियलिस्टिक दिखेगा। सो आप सब थोड़ा टाइम निकाल के एंड अच्छे से कीजिएगा, जो को आपका बहुत ही पिक्चर सही से एडिट होगा। अगर आप जो है जल्दी जल्दी में कीजिएगा तो आपका फ़ोटो सही से एडिट नहीं होगा। सो आप सब थोड़ा टाइम निकाल के एंड इसको जो है अच्छे तरीके से एंड हार्डनेस को कम करके यहाँ से गाइस बस इसको आपको यहाँ से मैच कर देनी है, जैसे मैं यहाँ से कर रहा हूँ। एंड कुछ इस टाइप से आपको दोनों साइड में छोड़ देनी है एंड दोनों साइड में कुछ इस टाइप से आपको इरेज करनी है, जैसे मैं यहाँ से कर रहा हूँ। एंड सब आप सब यहाँ से थोड़ा ध्यान दे के एंड यहाँ से जहाँ आपको साइज़ का कम ज़रूरत पड़े वहाँ आप सब कम साइज़ करके मतलब साइज़ छोटा करके एंड कुछ इस टाइप से करके इरेज कर लीजिएगा। सो मैं भी यहाँ से कुछ इस टाइप से कर रहा हूँ। जल्दी जल्दी मैं आप सब थोड़ा ध्यान दे के एंड अच्छे से टाइम दे के कीजिएगा तो आपका बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ से ब्लर होगा। सो चलिए गाइज़ मैं यहाँ से इसको अच्छे तरीके से यहाँ से मैं इरेज कर लेता हूँ। एंड इतना कर लेने के बाद गाइज़ मैं यहाँ से फिर से जो है ये जो बीच में छूटा हुआ है मैं इसे थोड़ा कुछ इस टाइप से कर लेता हूँ। अभी आप सब देख सकते हो मैं जल्दी जल्दी कर रहा हूँ तो उतना सही से नहीं हो रहा है। आप सब यहाँ से टाइम दे के अच्छे से कीजिएगा तो बहुत ही सही दिखेगा। एंड अभी आप सब देख सकते हो कुछ इतना कर लेनी है। सॉरी गाइस मैं यहाँ से इसे रीस्टोर करने लग गया, इसे इरेज करना था। एंड कुछ इस टाइप से आपको नीचे वाले पार्ट को जो है उसमें जाके आपको मर्ज कर देनी है, जैसे मैं यहाँ से किया हूँ। एंड इतना कर लेने के बाद गाइज आपको ऊपर से डन कर लेनी है। एंड गाइज एक बार और आपको ऊपर से डन करनी है। सो अभी आप सब देख सकते हो उतना अच्छा से नहीं हुआ है, लेकिन आप सब थोड़ा टाइम देके अच्छे से कीजिएगा तो बहुत ही परफेक्टली एंड सही तरीके से हो जाएगा। एंड इतना कर लेने के बाद गाइज जस्ट आपको ड्रॉ टूल में जाना है एंड ये वाले पिक्चर को गाइज आपको गैलरी में सेव कर लेनी है। एंड सेव करने के बाद गाइज आप ये वाले जो है पिक्चर का जो है फेस वगैरह स्मूथ कर सकते हैं। तो चलिए गाइज जस्ट मैं इसे ऑटोडेस्क स्केचबुक में शेयर करता हूँ एंड फेस को मैं थोड़ा बहुत स्मूथ कर लेता हूँ। सो मैं इसे ऑटोडेस्क स्केचबुक में शेयर कर दिया हूँ।
एंड सबसे पहले गाइज आपको यहाँ से ऊपर से आपको थर्ड नंबर वाले बटन पे आपको क्लिक करनी है एंड यहाँ से आपको बहुत सारे पेंसिल दिखेगा। सो आपको नीचे स्क्रॉल करनी है एंड स्मच टूल आपको सेलेक्ट करनी है एंड इसमें गाइज सेकेंड वाला ब्रश को आपको सेलेक्ट करनी है एंड इसका आपको सेटिंग को ऑन करनी है एंड फ्लो को वन परसेंट एंड स्ट्रेंथ को टू परसेंट एंड इसका साइज अपने हिसाब से रख सकते हैं, आपको जितना ज़रूरत पड़े। एंड गाइज आपको यहाँ से पिक्चर को जूम करनी है एंड जूम करने के बाद गाइज साइज़ को अपने हिसाब से रख के जस्ट आपको स्किन पे इसे कुछ इस टाइप से अप्लाई करनी है एंड उसके बाद गाइज आपका यहाँ से स्किन जो है स्मूथ होने लगेगा। सो आपको जितना साइज़ का ज़रूरत पड़े उसी के हिसाब से आप सब साइज़ को छोटा बड़ा करते रहिएगा। उसके बाद गाइज आप सब यहाँ से अपने स्किन को स्मूथ कीजिएगा। सो मैं कुछ इस टाइप से जल्दी जल्दी से कर रहा हूँ। अगर आपको अच्छे तरीके से फेस स्मूथ करने नहीं आता है तो मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियोस बना के अपलोड कर दिया, वो वाले वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वो वाले वीडियो देख के आप अपने यहाँ से फेस को बहुत ही अच्छे तरीके से स्मूथ वगैरह कर सकते हैं। सो मैं कुछ इस टाइप से कर दिया हूँ एंड थोड़ा बहुत मैं आपको बता दिया हूँ कैसे आपको फेस वगैरह को स्मूथ करनी है। अगर आपको इस पर डिटेल्स में जानना है तो मैंने वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप सब वो वाला वीडियो जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए मैं ये वाले पिक्चर को गैलरी में फ़िलहाल सेव करता हूँ। जस्ट ऊपर से मैं फर्स्ट वाले बटन पे क्लिक करूँगा एंड शेयर वाले बटन पे क्लिक करके मैं यहाँ से सेव टू डिवाइस वाले बटन पे क्लिक कर दूँगा। सो उसके बाद गाइज़ हमारा पिक्चर यहाँ से गैलरी में सेव हो चुका है। सो कुछ इस टाइप से करके गाइज़ आप सब भी कुछ इस टाइप के पिक्चर को कुछ इस टाइप में एडिट कर सकते हैं। एंड गाइज़ आज के इस वीडियो में बस इतना ही। सो यकीन करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।